हमें इंटीग्रेट करना है साइन एक्स ओवर में sine x plus a. Okay, अब देखो कैसे करेंगे इसे हम। मैं लेट करूँगा x प्लस ए जो हमारा ब्रैकेट में है उसको t। ओके, अब क्या करते हैं इसके बाद हम डिफ्रेंशिएट करते हैं बोथ साइड, तो क्या आएगी वैल्यू यहाँ पे हमारे पास, x का हो गया डी एक्स, ए कॉन्स्टेंट है zero is equal to d t. Okay, ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, अब देखो आप यहाँ से क्या वैल्यू मिल रही है मुझे, अगर मैं बोलूँ पूछूँ आपसे बताओ कि x की वैल्यू क्या मिल रही है, आप क्या बोलोगे sir t minus a. X क्या होगा हमारे पास t माइनस ए, ए उस साइड ले गए तो t माइनस ए हो गया। अब देखो आप, हमें इंटीग्रेट करना था साइन एक्स ओवर में साइन एक्स प्लस ए जे पुट कर रहा हूँ मैं टी, तो साइन टी, और यहाँ पे एक्स था, एक्स ये क्या पुट कर सकता हूँ मैं टी माइनस ए, तो ये एक्स हटा के यहाँ लिख रहा हूँ मैं टी माइनस ए, एक ही बात है। और डी एक्स इक्वल है हमारा डी टी के, तो यहाँ पे आ गया डी टी। मैंने बस वैल्यूज़ पुट की हैं जो मैंने लेट करी थी वो, और मैंने कुछ नहीं किया। मैंने एक्स प्लस ए को टी लेट किया था तो इसलिए एक्स प्लस ए जगह टी यहाँ पे लिख दिया मैंने, और एक्स इक्वल टू क्या टी माइनस ए, तो टी माइनस ए कर दिया, और डी एक्स डी टी के बराबर डी टी पुट कर दिया। और इसे करने का फ़ायदा क्या होगा, अब देखो आप साइन ए माइनस बी किसके इक्वल होता है, इक्वल होता है sine A cos B minus cos A sine B के इक्वल होता है, तो पुट कर देंगे अब यहाँ पे, तो ये इजी सिंप्लीफाई हो जाएगी। और sine A cos B minus cos T sine A. Okay, हमने फॉर्मूला यूज़ किया और हमें ये वैल्यूज़ मिल गई। डिवाइड में क्या है हमारे पास, डिवाइड में है हमारे पास साइन टी इंटू में डी टी। इसको सिंप्लीफाई कर लो बस, आपका आंसर आ जाएगा। बस इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो थी ये लेट करने वाली बात। अब तो सिंप्लीफाई करना है सिंपल सा, तो सेपरेट कर लेते हैं इसको यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। Okay, integration of sine t cos A, cos A और ये साइन ए क्या है हमारे पास, ये कॉन्स्टेंट टर्म है, टी वेरिएबल है, डिवाइड में sine t d t minus integration of cos t sine A over में sine t d t. Okay, sine sine cancel हो गया, कॉस ए बचा, कॉस ए कांस्टेंट है तो मैं कॉस ए बाहर निकाल सकता हूँ, cos A integration of one into में डी टी, यहाँ पे कुछ नहीं है इसलिए मैंने वन लिख दिया, माइनस कॉस बाय साइन क्या होता है, कॉट होता है, और साइन ए कांस्टेंट है तो साइन मैंने बाहर निकाल लिया, sine A integration of cos by sine cot होता है तो cot t d t. Okay, यहाँ तक बात समझ में आती है। अब मैं ना यूज़ करने वाला हूँ इंटीग्रेशन ऑफ, ये कॉट है, ठीक है, कॉस बाय साइन कॉट होता है, integration of cot टी का formula integration of cot x क्या होता है हमारे पास? Log mod sine x plus c होता है। ओके इसको यूज़ कर लो। और यहाँ पे क्या आएगा? Cos a integration of one d t है। तो क्या वैल्यू आएगी यहाँ पे हमारे पास? टी आएगी। क्योंकि यहाँ पे वन है वेरिएबल क्या है हमारा? टी है तो टी आएगी यहाँ पे। Minus sine a integration of cot t क्या होता है? लॉग साइन तो इंटू में log mod sine t plus c okay ये हमारा आंसर आ गया। बट हमने अभी टी की वैल्यू पुट नहीं करी है। टी की वैल्यू पुट कर लो, उसके बाद बोल देंगे आंसर आ गया। तो टी की वैल्यू क्या है हमारे पास? टी हमने लेट किया था एक्स प्लस ए तो ये पुट कर दो। तो कॉस ए इंटू में x plus a minus sine a bracket में log mod sine x plus a plus c. This is our answer. Okay.